नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नम्रता। यूपी की कमान जब से योगी सरकार ने संभाली है तभी से खाकी वर्दी चर्चाओं में बनी रहती है। चुनावी माहौल में भी खाकी वर्दी चर्चाओं के चरम पर है। लेकिन यहां बात एक ऐसे अफसर की होगी जो कभी आतंकियों के लिए काल था, जिसके नाम से ही दुश्मन की धड़कन थम जाती है। अब वो योगी सरकार का सहयोगी बनने जा रहा है और उस खाकी वर्दी वाले का नाम है asim arun. Asim arun एक ऐसा नाम जो किसी पहचान के मोहताज नहीं है। वैसे देश की सियासत में खाकी के बाद खादी का सफर कोई नया नहीं है और खाकी को छोड़कर राजनीति में अपनी किस्मत आजमाने वालों में उन्नीस सौ चौरानवे बैच के I P S अफसर asim arun का नाम भी जुड़ गया है। आपको यहां बता दें, I P S अफसर asim arun ने शनिवार को स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना के लिए राज्य के डी जी पी मुकुल गोयल को आवेदन दिया और इसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की। बताया जा रहा है कि बी जे पी asim arun को कन्नौज से चुनाव लड़वा सकती है, क्योंकि वो मूल रूप से कन्नौज के ठटिया के गांव खैर नग के मूल निवासी हैं। वैसे तो कन्नौज को समाजवादी पार्टी का गढ़ माना जाता है और पिछले लोकसभा चुनावों में बी जे पी ने यहां समाजवादी पार्टी को मात दी थी। आपको यहां बता दें, शनिवार को एक फेसबुक पोस्ट के जरिए asim arun ने बताया, मुझे सी एम योगी आदित्यनाथ की तरफ से बी जे पी ज्वाइन करने का ऑफर मिला है। मुझे इस बात की खुशी है कि मुझे इस काबिल समझा गया। मतलब बिल्कुल साफ है, अब asim arun अपना पूरा अनुभव राजनीति में लगाना चाहते हैं। asim arun ने अपने फेसबुक पोस्ट में यह भी कहा कि वो महात्मा गांधी के सिद्धांतों पर काम करने वाले हैं, समाज के हर वर्ग के सम्मान के लिए मेहनत करेंगे। वहीं अपनी पोस्ट में asim arun ने इस बात पर दुख भी जाहिर किया कि वो अब पुलिस की वर्दी दोबारा नहीं पहन पाएंगे। उन्होंने अपने फेसबुक पोस्ट में लिखा, केवल एक ही कष्ट है, अपनी अलमारी के सबसे सुंदर वस्त्र अपनी वर्दी को नहीं पहन सकूंगा। उन्होंने कहा कि अपने साथियों से विदा लेते हुए वचन देता हूं कि इस वर्दी के सम्मान के लिए सबसे आगे खड़ा मिलूंगा। आपको मेरी ओर से जोरदार सैल्यूट। asim arun को सबसे पहले स्वाट बनने का भी श्रेय जाता है। asim arun उन्नीस सौ चौरानवे बैच के I P S अधिकारी हैं। पिछले साल मार्च में kanpur police commissioner की जिम्मेदारी संभाली थी। इससे पहले asim arun A T S chief के पद पर नियुक्त थे।
यूपी पुलिस के सिंघम अधिकारियों में उनकी गिनती होती है। उनका जन्म तीन अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तर को बदायूं में हुआ था। asim arun के पिता भी I P S अधिकारी थे। asim arun ने डी जी पी का पद भी संभाला था। जिस सीट से asim arun के बी जे पी प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ने की चर्चा की जा रही है, अगर उस सीट पर नजर डालें तो कन्नौज सदर विधानसभा सीट को सपा का गढ़ माना जाता है। पिछली बार दो हज़ार सत्रह में विधानसभा चुनाव के दौरान पूरे प्रदेश में मोदी लहर के बावजूद भाजपा को यहां से हार का मुंह देखना पड़ा था। समाजवादी पार्टी यहां से दो हज़ार दो, दो हज़ार सात, दो हज़ार बारह और सत्रह में लगातार चौथी बार विजेता बनकर उभरी है। समाजवादी पार्टी के अनिल कुमार दोहरे तीन बार के विधायक हैं। ऐसे में देखने वाली बात अब यह है कि सपा का अभेद्य किला माना जा रहा कन्नौज को ढाने में asim arun सी एम योगी की मदद कैसे करेंगे। बहरहाल अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो ये देखने वाली बात होगी कि कन्नौज सदर से बी जे पी को जीत मिलती है या फिर नहीं। आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।